हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। और बड़े दिनों बाद आज आपसे मुलाकात हो रही है। हालांकि मेरी आवाज़ तो आप रोज़ सुनते ही होंगे, और मैंने सोचा कि क्यों ना आज आपसे रूबरू हो लूँ और पता चले ऐसा ना हो कि आप मुझे भूल ही जाएं। हो सकता है कुछ लोग भूल भी गए हो, लेकिन ऐसा बिल्कुल मत करिएगा, ठीक है? भूलना नहीं है। और इसलिए मैं आपके सामने आज आ गया हूँ और आपसे मिलने के लिए कि काफ़ी दिन हो गए थे आपसे मुखातिब नहीं हुए थे, और कुछ ज़रूरी बातें करेंगे RO/ARO के लिए, पीसीएस के लिए। अभी पीसीएस का एग्ज़ाम 24 अक्टूबर को है, समीक्षा अधिकारी का एग्ज़ाम आपका 5 दिसंबर को है, मात्र 2 महीने बचे हुए हैं, 60 दिन बचे हुए हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपको कुछ गाइडेंस दे दूं, कुछ टिप्स दे दूं, कुछ आपको एग्ज़ाम से रिलेटेड बातें बता दें कि कैसे आपको पढ़ाई करनी है और किस तरीके से आपको अपने एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना है। क्योंकि समय बहुत कम बचा है और धीरे-धीरे समय देखिए नज़दीक ही आ रहा है एग्ज़ाम का, तो इस समय मतलब बहुत ही क्रिटिकल टाइम चल रहा है और इस समय को मैनेज करना बड़ा मुश्किल होता है। क्योंकि जब समय छः महीने होता है, साल भर होता है, तब तो ठीक है पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे, लेकिन मात्र 2 महीने बचे हैं, सिर्फ अक्टूबर और नवंबर, वो भी अक्टूबर में देखिए कुछ दिन बीत भी गए हैं, तो 2 महीने से भी कम समय बचा हुआ है। तो इन कम समय में हम लोग क्या-क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, ये सब बातें आपको हम बताएंगे। इसलिए आपसे हम बिल्कुल आज मुखातिब होने आए हैं, रूबरू होने आए हैं कि आप लोगों का हालचाल ले लूँ, अपना हालचाल दे दूँ। और देखिए चूँकि व्यस्तता इस समय हमारे ऊपर भी बहुत ज़्यादा है, चूँकि आप लोगों की जिम्मेदारी, हो सकता है कि आप अपनी जिम्मेदारी स्वयं लिए हों, लेकिन मेरे ऊपर मेरी जिम्मेदारी तो है ही है, जो हमारा अपना अलग है, मतलब जो हमारी जॉब है या जो भी चीज़ें हैं, लेकिन मेरे ऊपर आप लोगों की भी जिम्मेदारी है। बहुत सारे लोग हमसे जुड़े हुए हैं। देखिए यूट्यूब पर आप देख रहे हैं सत्तावन अट्ठावन हज़ार लोग जुड़ चुके हैं, बहुत सारे लोग व्हाट्सएप ग्रुप पर जुड़े हुए हैं, टेलीग्राम पर जुड़े हुए हैं। तो मुझे तो हर व्यक्ति की, एक एक स्टूडेंट की मुझे बहुत चिंता है कि हमारा जो एक एक स्टूडेंट है वो हमारे लिए महत्वपूर्ण है, इम्पोर्टेंट है, और मेरे लिए सभी बराबर हैं। मैं सभी पर बराबर ध्यान दूं, सभी बराबर सबको गाइड करूं और जिसकी भी जितनी हेल्प कर सकता हूं मैं पूरी कोशिश करता हूं। तो देखिए मैं लास्ट मोमेंट पर मैटर भी बन रहा है, है ना, और सीरीज भी चल रही है, current affairs भी आपको मिल रहा है, जीएस की रिवीजन भी हो रही है, अभी जीएस की सीरीज भी आपको मिलेगी, यूपी स्पेशल की आपको सीरीज मिलेगी, अभी करंट के डेटा आपको देना है, प्रीवियस ईयर्स के पेपर आपको सॉल्व कराना है, जीएस के, हिंदी के, मतलब बहुत बहुत सारी जिम्मेदारियां हमारे ऊपर हैं। तो उन्हीं का निर्वहन कर रहा हूं बस आप लोगों के लिए कि किसी भी तरीके से इस बार 5 दिसंबर खाली नहीं जाना चाहिए, किसी भी कीमत पर, चाहे कुछ भी हो जाए, इस बार आपको एक सीट निकालनी ही निकालनी है, 100%। ये तय कर लीजिए, दिलो और दिमाग में एकदम से बैठा लीजिए कि बस इस बार आर या पार, मतलब एक सीट आपको इस बार 2021 की वैकेंसी में लेके रहना है, चाहे कुछ भी करना पड़े। अब कुछ भी का मतलब आप समझते हैं, अगर मैं कुछ भी बोल दूं तो समझिए कि मतलब चाहे दुनिया एक तरफ हो जाए और आप अकेले हों, फिर भी आपको एक सीट निकालनी ही निकालनी है, ठीक है। तो बस उन्हीं कुछ प्रमुख बिंदुओं पर हम लोग चर्चा करेंगे कि इन 60 दिनों को हम लोग कैसे मैनेज करें, क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, और इसके अलावा जो एग्ज़ाम आपका है 5 दिसंबर को, उसको हम लोग कैसे मेंटली तैयार, मतलब एकदम मेंटली हम लोग तैयार कर लें कि दिमाग में बैठा लें इन चीज़ों को, कि मतलब हमारा एकदम फोकस जो है ना, बस आंख बंद करके बस सिर्फ और सिर्फ हमको 5 दिसंबर ही दिखाई देनी चाहिए। अगर सपने भी, अगर सपना भी आ जाए ना, तो बस ये लगे कि बस 5 दिसंबर की हम तैयारी कर रहे हैं और एग्जाम देने जा रहे हैं, बस ये होना चाहिए। 24 घंटे खाते पीते सोते जाते उठते बैठते कहीं भी एकदम से बिल्कुल, ठीक है। हालांकि अभी देखिए फिलहाल शादी ब्याह का सीज़न तो चल नहीं रहा है, तो अभी उसी बात है कि आप लोग नहीं गए होंगे, लेकिन फिर भी अगर ऐसा कहीं आपको मौका मिलता है बिल्कुल मत जाइए। शादी विवाह पार्टियां बर्थडे सब छोड़ दीजिए भाई। अगर आप एक दिन किसी के बर्थडे में चले गए ना, तो आप समझ सकते हैं, अभी मैं बताऊंगा कि एक दिन का महत्व क्या होगा। अभी आपको एक दिन का, एक घंटे का, एक सप्ताह का क्या महत्व होगा आपकी तैयारी के लिए और क्या प्रभाव पड़ेगा, कितना आप पीछे हो जाएंगे अपने कंपटीटर से। क्योंकि समझिए मतलब जो आपका सामने वाला बंदा है ना, वो बस आपको हराने के लिए बैठा है, बस ये इसकी कमी कहीं मिल जाए हमको और मैं इससे एक कदम आगे बढ़ जाऊं। तो भाई साहब ये मौका दूसरे को देना नहीं है, ध्यान रखिएगा कि जो आपके सामने बगल में बैठा तैयारी कर रहा है ना, वो आपका कंपटीटर है, और अगर आपने एक घंटा कहीं जरा भी बर्बाद किया, समझो वो एक घंटे आगे निकल जाएगा। यहाँ पर एक घंटा एक मिनट बहुत इंपॉर्टेंट रखता है, बहुत मायने रखता है, ठीक है। तो इन्हीं सब बातों पर हम लोग बात करेंगे, सामान्य अध्ययन पर और सामान्य हिंदी पर पूरी चर्चा करेंगे। ये जो 60 दिन बचे हुए हैं इस परीक्षा के, समीक्षा अधिकारी परीक्षा के, इट्स इन 60 दिनों की यानी कि लगभग 2 महीनों की अंतिम रणनीति क्या होनी चाहिए, टाइम टेबल क्या होना चाहिए, किस तरीके से आपको पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किस विषय को कितना समय देना है, ये बहुत मायने रखता है। तो आज ये वीडियो हमने ऊपर पूरा जो है टाइम टेबल का बनाया है कि 60 दिन को हमने विषय वाइज डिवाइड कर दिया है कि किस विषय को आपको कितने दिन देना है, कितने दिन में ख़त्म करना है। इसके बाद अभी आपको कम से कम इसके बाद 4-5 वीडियो आपको हम और देंगे, वो वीडियो आपके विषय वाइज होंगे। वहाँ पर हम पूरे विषय की बात करेंगे। सपोज हिस्ट्री है तो हम वहाँ पर पूरे हिस्ट्री की बात करेंगे, एंशिएंट, मिडवल और मॉडर्न, तीनों हिस्ट्री की बात करेंगे कि इन तीनों हिस्ट्री में हमको किस हिस्ट्री पर कितना फोकस करना है और किस हिस्ट्री के किन किन टॉपिक को हमें टच करना है, किनको कम टच करना है, किनको ज़्यादा टच करना है। इसी तरीके से पॉलिटी में, ज्योग्राफी में और आपका साइंस में, इकोनॉमिक्स में, यूपी स्पेशल में, current affairs में, इन सारे चीज़ों पर हम इंडिविजुअल वीडियो बनाएंगे छोटे-छोटे, जिन पर आपको विषय वाइज पूरी प्रॉपर जानकारी देंगे, पूरा रणनीति आपको बताएंगे कि किस तरीके से आपको तैयारी करनी है। आज हम पूरा टाइम टेबल समझ लेते हैं, जो हमारे अंतिम 60 दिन बचे हैं उनकी रणनीति क्या होनी चाहिए, इन 60 दिन को हम कैसे डिवाइड करें, किस तरीके से, ठीक है।
दूसरी बात, अगर आप लोग अभी से जैसे आठ घंटे मान लो कोई पढ़ाई करता है, कोई दस घंटे करता है, तो मैं कहूँगा कि अब इस समय कम से कम अपनी पढ़ाई में तीन से चार घंटे का इंक्रीमेंट लाइए। अगर आप दस घंटे पढ़ रहे हैं तो कम से कम चौदह घंटे पढ़िए। अगर आप अभी तक आठ घंटे पढ़ रहे थे तो कम से कम बारह तेरह घंटे आप पढ़िए। भाई दो महीने की बात है, दो महीने चलो आप मान लिया मैंने कम सोए, कम खाया, कम पिया, कम घूमे आप, ठीक है, तो लेकिन बात सिर्फ दो महीने की है ना, ये दो महीने आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं और यही दो महीने आपकी ज़िंदगी को भी बदल सकते हैं। आप कहाँ जाएंगे पता नहीं, अब अच्छा होगा बुरा होगा वो तो अलग बात है, लेकिन ये जो दो महीने हैं ना, ये आपको कहाँ से कहाँ तक पहुँचा सकते हैं, फर्श से अर्श तक पहुँचा सकते हैं, ये सोच लीजिए। ये मात्र दो महीने। और प्री, मेरा जो अनुभव व्यक्तिगत रहा है वो समीक्षा अधिकारी का प्री निकालना थोड़ा मुश्किल होता है, मेंस में कुछ नहीं है, आप ये जान लीजिए। लेकिन प्री, चूंकि प्री में क्या पाँच छः लाख फार्म पड़ते हैं, बहुत भीड़ होती है, कंपटीशन ज़्यादा होता है, तो प्री को निकालना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन मेंस में क्या है, लिमिटेड लोग बैठते हैं, बहुत ज़्यादा हेडेक नहीं होती है, और अगर आपने ठीक ठाक तैयारी कर ली तो निकल जाता है, ठीक है। बाकी आपको मेंस के बारे में बताएंगे, मेंस का पूरा बैच चलेगा, मेंस का आपको पूरा पढ़ाएंगे। हिंदी जो कन्वेंशनल है, लिखने वाली हिंदी ड्राफ्टिंग है, निबंध है और आपके लेटर वगैरह है, तो सारी हिंदी आपको पढ़ाई जाएगी, पूरा कंप्लीट बैच चलेगा पाँच दिसंबर के बाद, ठीक है। बहुत लोग अभी से कह रहे सर शुरू कर दीजिए, तो मैं कहूँगा अभी नहीं, अभी भाई सिर्फ आप प्री पर फोकस कीजिए और किसी पर नहीं। प्री के बाद हंड्रेड परसेंट हमारा फोकस होगा मेंस पर। दस अप्रैल को आपका मेंस है, पूरे चार महीने का समय है और चार महीने में इतनी अच्छी तैयारी करवा देंगे, क्योंकि हम जब तैयारी करवाते हैं ना तो मेंस की तैयारी हमारी एक से डेढ़ महीने की होती है। इस बार तो चार महीने मिल रहा है, तो सोचिए कितनी अच्छी तैयारी आपकी होगी, निबंध की भी और हिंदी की भी और जीएस की भी, ठीक है। चलिए, तो बाकी नोट्स आप लो-, आप लोगों के पास होंगे ही, हमारे जो आपने नोट्स लिए हैं या जो Test Series ली हैं वो होंगे ही आपके पास, वो ऑब्वियस सी बात आप उसको पढ़ रहे होंगे। लेकिन अब उन नोट्स को कैसे पढ़ना है, उन नोट्स को कैसे आपको रिवाइज करना है, किन किन टॉपिक पर किन किन बिंदुओं पर आपको फोकस करना है, वही आपको बताना है, ठीक है। तो जिन लोगों ने नोट्स नहीं लिए हैं तो वो अभी भी ले सकते हैं, Test Series को ज्वाइन कर सकते हैं, पीसीएस के लिए भी, आरओ के लिए भी पूरे नोट्स जीएस की हिंदी कंप्लीट ले सकते हैं, current affairs का नोट्स अलग से ले सकते हैं। तो उसके लिए आपको इस नंबर पर संपर्क करना होगा, six three nine three three five zero seven six nine, ठीक है। यहाँ पर आपको Test Series आरओ की मिल जाएगी, पीसीएस की मिल जाएगी, नोट्स पूरे जीएस हिंदी के मिल जाएंगे कंप्लीट, और आपको साथ में current affairs पूरा मिल जाएगा, इकोनॉमिक सर्वे, जनगणना, बजट सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। चलिए पहले हम सामान्य अध्ययन की बात करते हैं। तो अपने यहाँ पर इतिहास, भूगोल, संविधान एवं राजव्यवस्था, अर्थव्यवस्था और विज्ञान यानी सामान्य विज्ञान, ये तो आपके जीएस के पांच विषय हो गए और इनको हमने डिवाइड कर दिया है कि किस विषय को आपको कितने दिन में खत्म करना है, ठीक है। तो आपको अब देखिए यहाँ पर 60 दिन बचे थे, ठीक है। इन 60 दिनों हमने क्या किया कि 10 दिन तो सीधे सीधे हिंदी दे दिए, ठीक है। अगर हम एक टॉपिक है, जैसे हिंदी का एक टॉपिक है, मान लो विलोम शब्द है या पर्यायवाची है, तो अगर 2 दिन भी एक टॉपिक को दें तो 12 दिन हो जाते हैं। तो हमने ऑन एवरेज लगभग 10 दिन हमने सामान्य हिंदी को अलग से निकाल दिए हैं भाई साहब, क्योंकि हिंदी बहुत इंपॉर्टेंट है और हिंदी का स्कोर बहुत मायने रखता है। आप समझिए, हिंदी में अगर आप 55 प्लस लाए तो समझिए बहुत बड़ा स्कोर आपका है। जीएस में आप कभी नहीं ला पाएंगे। जीएस में समझिए कि 90-95 से ऊपर बढ़ना मुश्किल पड़ जाता है। सोचिए कितना परसेंट हुआ, 65-70% हुआ। यहाँ पर आप सीधे जो है 85-90% तक नंबर ला सकते हैं। लोग तो अट्ठावन उनसठ भी सही करके आते हैं, 95 प्लस जो है परसेंट सही करते हैं। तो यहाँ पर संभावना बढ़ जाती है, इसलिए हिंदी को हल्के बिल्कुल भी नहीं लेना है, ठीक। इतिहास की बात कर लें तो प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास डिवाइड कर दिया। प्राचीन को मात्र आपको 2 दिन में खत्म करना है। अब सोचिए, अभी ये पूरा 60 दिन का गणित है, आप ये सोचिए कि अरे सर प्राचीन 2 दिन में कैसे खत्म होगा? अरे भैया होगा या ना होगा, करना पड़ेगा, आप ये समझ लीजिए, और नहीं करना पड़ेगा देख लीजिए भैया। अभी आप प्राचीन इतिहास आपको 2 दिन में खत्म करना है, मध्यकालीन पर भी आपको 2 दिन का समय देना है, और आधुनिक इतिहास आपको खत्म करना है 4 दिन में, यानी कि हिस्ट्री पर 8 दिन का समय आपको दिया गया है। 8 दिन में इतिहास पढ़ के खत्म करो, नहीं तो फिर समय बचेगा नहीं, ठीक है। तो ये आपकी 8 दिन में हिस्ट्री होगी, ठीक है। मॉडर्न से सवाल ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसलिए उसको हमने थोड़ा सा समय ज़्यादा दे दिया है। अब देखिए, अभी प्राचीन और मध्यकालीन और आधुनिक में हम क्या पढ़ें और कैसे पढ़ें, इसीलिए आपको हम इतिहास का अलग से एक वीडियो बनाएंगे और इतिहास के सारे टॉपिक आपको देंगे कि आप कुछ भी पढ़ें या ना पढ़ें, लेकिन इतिहास में इन टॉपिक को आप भैया जरूर पढ़ लें, क्योंकि यहाँ से सवाल हर साल पूछे जाते हैं। क्या करोगे, पढ़ना ही पड़ेगा। आते हैं हम लोग भूगोल पर। भूगोल में आपका भारत का भूगोल है, विश्व का भूगोल है, और यहीं पर आपको पर्यावरण भी हमने जोड़ दिया है, पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण यानी कि एनवायरनमेंट भी जोड़ दिया है। तो हमने 3 दिन दिए हैं भारत को भूगोल, 3 दिन दिए हैं वर्ल्ड ज्योग्राफी को, और 2 दिन दिए हैं पर्यावरण को, ठीक है। क्योंकि पर्यावरण से भी ठीक ठाक प्रश्न आते हैं और विश्व के भूगोल से भी <clears throat> अब प्रश्नों की संख्या बढ़ने लगी, इसलिए हमने विश्व को भूगोल को भी बराबर 3 दिन का समय दिया, यानी कि 8 दिन में आपको क्या करना है, ज्योग्राफी को भी समाप्त कर देना है, इंक्लूडिंग एनवायरनमेंट एंड जो पारिस्थितिकी पर्यावरण आपका, ठीक है, इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट। इसके बाद आते हैं संविधान पर, राज्य व्यवस्था। 4 दिन में आपको पूरा पॉलिटी खत्म करना है। अब देखिए पॉलिटी में क्या क्या पढ़ें, फिर वही बात थी, क्या पढ़ें क्या छोड़ें, तो हम पॉलिटी का भी एक वीडियो बनाएंगे पूरा, और उसके टॉपिक सारे आपको बताएंगे, टॉपिक के अंदर भी बताएंगे कि उसके अंदर आपको कितना पढ़ना है। बाकी देखिए सीरीज हमारी जीएस की चल ही रही है, तो आप देख ही रहे हैं, क्विक रिवीजन हो रही है, पूरा टॉपिक कंप्लीट कराया जा रहा है, ठीक है।
इसके बाद हम लोग आते हैं अर्थव्यवस्था पर, ठीक है। अर्थव्यवस्था हमने सिर्फ तीन दिन का समय दिया है, ठीक है। तीन दिन में अर्थव्यवस्था हमारी खत्म हो जाएगी, ठीक है। वो कैसे खत्म होगी ये आपको हम बताएंगे, अभी थोड़ा सा बता देते हैं। जैसे क्या करना है आपको अर्थव्यवस्था में, एक तो यूनियन बजट, केंद्र का बजट, उत्तर प्रदेश का बजट, इकोनॉमिक सर्वे, ये चीज़ें आपको एकदम से रट जानी है, ठीक है। बजट और इकोनॉमिक सर्वे आपको रट जाना है, ठीक। इसके बाद जो आंकड़े वगैरह दिए हैं वो आपको पढ़ लेना हम देंगे, नोट्स में आपको प्रोवाइड करेंगे, ग्रुप में दिया जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा जो घटना चक्र आप देखते हैं ना, घटना चक्र को एक बार आप रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। क्योंकि जो ट्रेडिशनल सवाल है इकोनॉमिक्स के वो अमूमन घटना चक्र से ही पूछ ले जाते हैं। बाकी जो करंट से, अब चूंकि इकोनॉमी में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल सवाल नहीं आते हैं, यहाँ पर जो है आपके आते हैं जो आ, मतलब कि current affairs से रिलेटेड, यानी जैसे डाटा हो गया, इंपोर्ट हो गया, एक्सपोर्ट हो गया, ठीक है, बजट हो गया, इकोनॉमिक सर्वे हो गया, आंकड़े हो गए, योजनाएं हो गई, ठीक है। तो इन सबसे सवाल ज़्यादा पूछे जाते हैं। बाकी हमने योजनाओं का स्कीम्स जो भारत सरकार की योजनाएं हैं, उत्तर प्रदेश सरकार की योजनाएं हैं, वो आपको हम नोट्स पूरा दे ही चुके हैं इस वाले ग्रुप में, नोट्स वाले ग्रुप में, ठीक है। तो इकोनॉमी में आपको ये पढ़ना है कि घटना चक्र को एक बार सरसरी नज़र से देख लेना है और प्लस बजट, इकोनॉमिक सर्वे और डेटा वगैरह, ठीक है, इन सबको आपको अच्छे से पढ़ लेना है। तो इकोनॉमी आपकी हो जाएगी प्रॉपर तरीके से तैयार, और इसके बाहर बहुत ज़्यादा इकोनॉमी में नहीं पूछा जाता है। विज्ञान, सामान्य विज्ञान हमको जीव विज्ञान पढ़ना है, भौतिक विज्ञान पढ़ना है, रसायन विज्ञान पढ़ना है। बायोलॉजी सबसे ज़्यादा प्रश्न आते हैं, चार दिन का हमने समय दिया हुआ है। भौतिक विज्ञान को तीन दिन का समय दिया है, रसायन विज्ञान को हमने दो दिन का समय दिया है, ठीक। चूंकि साइंस के प्रश्न ठीक ठाक रहते हैं, मतलब अगर तीनों साइंस को देखा जाए तो मुझे लग रहा है कि 18, 20 या 22 सवाल साइंस के हो जाते हैं, ठीक। इसलिए साइंस को हल्के में नहीं लेना है। तो चार तीन सात और दो नौ, नौ दिन का आपको समय मिला है आपके पूरे साइंस को, चूंकि साइंस काफ़ी बड़ा है, ठीक है। तो साइंस के हमने नोट्स आपको प्रॉपर दिए हैं, मुझे लगता है कि उससे बाहर आपको जाने का आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि साइंस के नोट्स, मैं साइंस का टीचर भी रहा हूँ, साइंस मेरा बैकग्राउंड भी है, नोट्स हमने खुद बनाए हैं, ठीक है, उसमें सारे प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स भी शामिल हैं, सारी चीज़ें शामिल हैं। तो मुझे लगता है साइंस में आपको उसके अलावा बाहर जाने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। साइंस का वो परफेक्ट नोट्स है जो आपको मिला है ग्रुप में, लोगों ने नहीं लिया है वो यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। तो साइंस उतना आप पढ़ लीजिए। तो ये तो भैया हो गए आपके जीएस के पांच विषय। अब आते हैं हम लोग यूपी स्पेशल पर, उत्तर प्रदेश विशेष पर। तो दो दिन में आपको यूपी स्पेशल खत्म करना है, खत्म नहीं हो रहा है तो बस हमारा खाली आप नोट्स पढ़ लीजिए, बस खत्म हो जाएगा, ठीक है, इतना ही आपको करना है। साथ में हमने जो आपको यूपी स्पेशल की पांच सीरीज दी हैं तो वो भी आपको हल कर लेनी है, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना आपको।
जनगणना और यानी जनसंख्या और नगरीकरण, यहाँ पर आपको सिर्फ दो दिन का समय देना है। मैंने बहुत अच्छे जन, मुझे लगता है कि शायद इससे अच्छा आपको नोट्स कहीं नहीं जनगणना का मिला होगा। भारत की जनगणना, उत्तर प्रदेश की जनगणना, भारत में नगरीकरण, उत्तर प्रदेश में नगरीकरण, विश्व में नगरीकरण, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो भी जनगणना संबंधित थी, जितने फैक्ट थे, सब कुछ हमने आपको दे दिया। पूरा नोट्स कंप्लीट जनगणना दे दिया है। प्लस 150 यानी 150 क्वेश्चन की हमने आपको जनगणना की सीरीज भी दी है। इतना अगर आपने पढ़ लिया तो मुझे लगता है जनगणना से कोई प्रश्न आपका गलत नहीं होना चाहिए। दो दिन में सारा ही खेल खत्म हो जाएगा, दो दिन में आपको करना है। इसके बाद आते हैं current affair, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और करंट के सवाल बहुत ज़्यादा 20 प्लस तो रहते ही हैं, ठीक है, कभी कभार भले ही, लेकिन अक्सर मैंने देखा है कि आरओ में 20 प्लस आपके current affairs के सवाल रहते ही हैं। पूरे एक सप्ताह का, वन वीक का, सात दिन का मैंने समय दिया है कि पिछले एक वर्ष का current affairs आप लोग रिवाइज कर जाइए। करंट की जो हम सीरीज दे रहे हैं उनको आप प्रॉपर हल करिए। मैंने करंट आपको दिया है सितंबर 2020 से लेकर के नवंबर 21 तक का, आपको करीब 20 नवंबर तक का आपको current affairs देंगे हम। क्योंकि 5 दिसंबर को एग्जाम है तो 20 नवंबर के बाद का तो पूछा नहीं जाएगा, तो 20 नवंबर तक का पूरा current affairs आपको प्रोवाइड कर देंगे। पूरा जो वीकली मंथली, जो मंथली पीडीएफ आपको दी गई है उसी को आपको रिवाइज करना है। प्लस जो current affairs की 18 से 20 सीरीज दी गई हैं, लगभग 2000 प्रश्न आपको दिए गए current affairs के इस नोट्स वाले ग्रुप में, वो आपको 2-3 बार रिवाइज कर लेनी है। उसके अलावा आपको करंट, बाकी करंट हम आपको देखिए सीरीज डेली दे ही रहे हैं, तो वो भी आपको हल करते रहना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका current affairs हो जाएगा कंप्लीट। अब बचता है मैथ और रीजनिंग, जो भी 10 12 13 सवाल आते हैं, कुछ एक दो मैथ के होते हैं, बाकी रीजनिंग होती है। तो दो दिन में जो है उनको आप खत्म कर दीजिए, जो भी टॉपिक है उनको कहीं से किसी किताब से रिवीजन कर लीजिए, या जो प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स हैं उसमें भी दिए हैं। बाकी हमने जो आरओ की सीरीज कराई है, आरओ वाली सीरीज जो आप लोग हल कर रहे हैं, उसमें भी 10-12 प्रश्न मैथ रीजनिंग के रहते हैं, तो वो आपको हल कर लेने हैं, ठीक है। ईजी होते हैं, बहुत आसान होते हैं, कठिन नहीं होते हैं, बस थोड़ा आपको ध्यान देना है। और तो ये आपके हो गए जो है सारे विषय। और इसके ये यहाँ तक अगर आप देखेंगे तो 45 डेज, यहाँ तक आपके 45 दिन हो जाते हैं, ठीक है। अगर आप जोड़ेंगे तो यहाँ पर 45 दिन हो गए। अब बचते हैं 5 दिन, ठीक है, क्योंकि 50 दिन ही थे, 60 दिन में से 10 दिन आपके हिंदी चले गए थे, तो हमारे पास 50 दिन मात्र बचे थे, तो यहाँ पर आपके 45 दिन कंप्लीट हो जाते हैं। सारा ये सब जो है तीम झाम करने में, ये सब पढ़ने में 45 दिन खत्म हो गए। अब बचे मात्र 5 दिन, तो उन 5 दिन में क्या करें? उन 5 दिन में भैया जो भी प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स हैं, आरओ के, प्री और मेंस के, जीएस और हिंदी के, वो सारे आपको पढ़ने हैं, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप पीसीएस के भी प्रीवियस पेपर पढ़ सकते हैं तो अच्छी बात है। बाकी आरओ के, प्री और मेंस के, जीएस हिंदी के हम सारे पेपर आपको उपलब्ध कराएंगे। और उसका हम सोच रहे हैं कि आपको पीपीटी बना के भी दें, जहां पर आपको व्याख्या भी पूरी पढ़ाएं, ठीक है। हमारी कोशिश यही होगी कि मैं ये कर पाऊँ, कोशिश चल रही है, जारी है, उस पर काम चल रहा है, देखते कितना सक्सेस होते हैं, लेकिन उम्मीद है कि आपको हम पीपीटी प्रोवाइड करेंगे। बाकी पीडीएफ भी इनकी आपको प्रोवाइड कर देंगे, उसके आंसर के सहित, तो आप इनकी रिवीजन कर लेंगे, ठीक है। तो अब आपके पूरे 50 दिन हो गए।
तो ये तो हमारा टाइम टेबल है भाई, मैंने आपको प्रोवाइड किया है। अब इसको आपको फॉलो करना है। अब आपको कैसे फॉलो करना है, अगर आप इसमें कुछ थोड़ा बहुत भी प्लस माइनस करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से ये टाइम टेबल परफेक्ट है। अगर आप इसे इस तरीके से फॉलो करते हैं, ठीक है, तो मुझे लगता है कि जो भी आपकी जीएस और हिंदी चीज़ें हैं ना, वो सारी एकदम से पूरी A to Z up to date complete हो जाएंगी। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग वह इसको फॉलो करेंगे या इसमें थोड़ा बहुत मैनिपुलेशन करके अपने अकॉर्डिंग, ठीक है, हो सकता है मान लो किसी का कोई विषय तैयार हो गया हो, ज़्यादा तैयार हो गया हो, उसको पढ़ने का आवश्यकता ही नहीं है, कोई विषय पीछे छूट रहा हो तो वहाँ पर आप प्लस माइनस कर सकते हैं कि अगर आपका कोई टॉपिक कंप्लीट है, ठीक है, तो उसको आप छोड़ दीजिए, जो इनकम्प्लीट है उसमें आप थोड़ा समय बढ़ा दीजिए, इतना आप कर सकते हैं ना। तो अपने हिसाब से मॉडिफाई कर लीजिए। बाकी ये एकदम से बिल्कुल सटीक बनाया गया है और इस तरीके से अगर आप पढ़ाई करते हैं तो मुझे पूरी उम्मीद है, पूरा भरोसा है कि आप लोग पाँच दिसंबर का पेपर बहुत अच्छा करके आएंगे, ये मुझे पूरा यकीन है आपके ऊपर। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, जहां पर आपको हम पूरे विषयवाज बताएंगे, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी कैसे आपको पढ़नी, साइंस कैसे पढ़ना है, इन सारे टॉपिक पर आपको हम वीडियो बना करके देंगे और इसी तरीके से हमारी सीरीज चलती रहेगी। बाकी current affairs की सीरीज और जीएस की सीरीज, यूपी स्पेशल सीरीज, ये सारी आपको पीपीटी पर उपलब्ध होती रहेंगी। बाकी बीच बीच में आपको हम आप जो है गाइड भी करते रहेंगे ताकि कहीं आप डिमोटिवेट ना हो जाएं, कहीं आपकी कोई कमी ना रह जाए। और अगर कोई आपकी ऐसी समस्या है तो फिर आप इस नंबर पर हमारे स्टाफ से बात कर लीजिए। तो यहाँ पर भी हमारे स्टाफ में भी काफ़ी क्वालिफाइड लोग हैं, तो उनसे आप बात कर सकते हैं, आपकी जो भी डाउट होंगे वो दूर हो जाएंगे। और अगर कोई मेजर समस्या होती है तो निश्चित रूप से ये समस्याएं जो आपकी हैं वो हम तक पहुंच जाती हैं और मैं पूरा उनका निराकरण, उनका समाधान करने का प्रयास करूंगा। ठीक है, चलिए दोस्तों, कैसा लगा वीडियो आपको ज़रूर बताइएगा। और आप लोग कहाँ पर आपकी कमी है, आप लोग क्या चाहते हैं कि इन दिनों हम आपको क्या पढ़ाएं इन दो महीनों में और क्या-क्या आपको बताएं। और जल्दी हम जो है आपको लाइव भी आएंगे एक दो दिन बाद, देखिए कोशिश करता हूँ थोड़ा समय निकाल करके कि लाइव भी आऊँ, आपके कमेंट का जवाब दूं कि आप लोग का जो भी समस्याएं हैं तो तुरंत उनका समाधान किया जा सके। ठीक है, इसमें मिलता हूँ अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।